बहुत दिन से सोच रहा था कि आपको ऐसे ही एक वीडियो बना के बताऊं कि सिंगापुर में प्रॉपर्टी कितने टाइप की होती है और उनकी प्राइस क्या होता है रेंटल के क्या रहेंगे अगर आप बाय करने लग जाते हैं तो क्या प्राइस देने पड़ते हैं अभी म से जस्ट बराबर में हा यह होती है Islanded Property और यह इसके औलावबा यह कयाते हैं ृज कि अ था थे हैं Гार्च आवे it lawsuits दूल की तरहां बएंगानग सी हो ए इनाओं के विल्डिंग रह रहा हैं नाओंवेली दूलन की परदह इलटिने भी एंको कॉंडेमिनों बोलते है खिर से की SDB और यह फाइव स्टार होस्पिटल नोट होटल होस्पिटल है तो यह तीन एक्जम्पल है चार एक और होता है शॉप हॉसेस वह मैं आपको अभी आगे बताता हूं तो यहाँ पे तीन चार तरीके की प्रॉपर्टीज होती है सेमी गवर्मेंट और प्राइवेट ऑलसो तो अभी कहीं बैट करके मैं आपको इनके प्राइज बताता हूं और रेंटल कितना रहता है वो बताता हूं और बाकी चीज़े डिस्क्राइब करता हूं सो वेलकम बैक अभी जो आपने एक्जमपल लेखिए उन में से सबसे पहले हम बात करते है एक एक गौर्मेंट प्रोजेक्ट है जो 1960 में शुड़ हूए था और अब तक चल रहे हैं इसमें मिडिल क्लास फैमिली को मद्दे नजर रखते हुए ऐसे हाउस बनाना थी जो एक अबरेज फैमिली अफॉर्ड कर सके है और उसकी इलिजिबिलिटी के रिया यह है कि एक फैमिली की हाउसोल्ड इंकम आज के टाइम में 5000 से लेकर के 9000 के बीच में स्टैंड कर दी जाए है अगर हम रेट की बात करें कि आपको अगर एक 2BHK SDB लेना है तो उसका कितना लग कर सकते है असा नहीं है उसका 20% आपको डिपोजिट करना पड़ता है उसके बाद उस पे लोन हो जाता है फिर आप इमाई पे कर सकते हैं बड़ आप इलेजिबल होना चाहिए उसके लिए और अच्छी बात यह है कि गॉर्णमेंट इसके लिए सबसिटी भी आपको लोकेशन्स अकॉर्डिंग टू एरिया मिल जाएगा जो कि बहुत जादा होता है कि फ्लैक को रेंट करना और फिर एलेक्रिसिटी और वाटर बेल एक्स्ट्राइब उसका अलग से बिना परता है पर अच्छी बात यह है कि जितने भी है उनको इस तरीकी से प्री प्लान कि प्लाइब और अच्छी बात यह है कि यहां पर फिर जितने भी ब्लॉक्स होते हैं उनके बीच में एक सेंटर में एक कंपल से रिए कि फूट कूट होगा और मार्किट होगी कि बंदे को कहीं दूर जाना ही ना पड़े और यह बहुत अच्छी चीज है कि आप घर से निकल और कुछ भी सामार आपको लेना है चाहिए वो आपका एसेंशल प्रोडक्स हो या फिर आपके हाउस्वोल्ड प्रोडक्टों वेजी डेमस फ्रूट जो भी हो वो आपको एक ही जगा मुहिया हो जाते हैं पर ऐसे ही हर जगा आपको मार्किट भी मिल जाती है यह बहुत अ आप इसके लिए लिजिबल होते हो और अगर हमें कॉंडो में तू भी एच के फ्लैट की बात करें तो इसका स्टार्टिंग प्राइस होता है वन मिलियन डॉलार आपको कम से कम इतने तो पे करने पड़ते हैं एक तू भी एच के यूनिट के लिए इसके अलावा फिर इसक मिलियन डॉलार तक और अगर रेंट की बात करें कि आपको एक यूनिट के कॉंडो में रेंट एक करना है तो उसका रेंटिंग भी बहुत जादा है 4,000 से स्टार्टिंग होती है फिर वो 7,000 तक 8,000 तक मंतली आपको देना पड़ता है ओंडोस के लिए तो भाई अगर मान लीजी आप 4,000 एक तू भी एच के यूनिट के लिए देरो रेंटिंग 4,000 तब यह इंडियन रुपीस में बन जाते हैं तकरीबन धाई लाग इसलिए दुनिया की सबसे महगी कँट्री है रहने के हिसाब से लिए और अगर हम बात करें यहां पर लेंडे प्रपटी की तो यह सबसे जादा महगी प्रपरटी यहीं कंपलीटली प्राइवेट प्रपरटी होती हैं आप एक बार बाय कर लो तो आप भी की है और यहां प होता रखता है बहुत अच्छे लगता है मुझे इस तरीके के घर को अम पर को वह बहुता अच्छे है और सबसे बुद दार बहुत बड़ी को बना सकते हो और सबसे बुरी बाद यहां पर एक यूनिट लो यह पिर पूरा एक बंगला लो ईसका एक क्रिटेरिया से है, सब्सक्राइब करें कि आप 2BHK फ्लैट यहां पर लेते हैं, चाहे वो कॉंडो में हो या स्डीबी में हो, तो 2BHK फ्लैट में चार परसन से जादा अलाओ नहीं है, बहला एक फैमिली से जादा अलाओ नहीं है, पर यहां का रूल है, कि आपको 4 परस में 6% अलाओ है, और उसके बाद अगर जादा फैमिली बड़ी होती है, तो फिर आई जाओ अपना देखो, ऐसा वाला सीन है यहां पर, अपनी तरह नहीं है, कि एक कमरे में पूरा खुनवा रहता है, ऐसा सीन नहीं है, यहां पर बिल्कुल भी, सेपरेट सेपरेट रहो, शादी करो, निकलो, पता नहीं ऐसा क्यों है, बट यह रूल इदर है, और अगर हम बात करें यहां पर शॉप हाउसे की, तो शॉप हाउसे की होता है, नीचे शॉप होते हैं, और उपर उनके घर बने होते हैं, मैंने मुस्टली टाइम यह देखा है, कि यह शॉप हाउसे जो होते हैं, यह सस्ते होते हैं, सबसे अगर रेंटिंग की साफ से भी देखा जाए, तो शॉप हाउसे ही हैं, और बाय करने की साफ से तो शॉप की कीमा बहुत जादा होगी, तो बाय करने का तो कोई परफस बनता भी रही है, बट हाँ, रेंटिंग की साफ से शॉप हाउ कम होता है मतलब पच्छिस सो तीन हजार तो नहीं होता उससे कम होता फंद्रासो दो हजार के असपास डॉलर के असपास आप में शौफाउसन मिल जाते है यहां आने से पहले थोड़ा से रिजर्स करना जादा बहतर रहेगा और यह वीडियो अकर आपके काम की है या फिर जो झाल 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 झाल